और मुझे तो लगता है कि ये समय आ गया है जागरूखता बढ़ाने की तो जागरूखता बढ़ाना एक बहुत essential service है It's a very important essential service to spread awareness हमारा करते पर बनता है सारे दिन वर आज मैं सुबह से लेके मैं रात 10 बजे तक 11 बजे तक जब तक जरूरी परे हम सिर्फ awareness spread करेंगे नमस्कार बाबाजी नमस्कार नमस्कार आपको हमारे रेपब्लिक मीडिया नेटवर्क के जितने करमी है आजकल तो नमस्ते कर देने बाबाबाबाबा नमस्कार मैं वीवी से लंदर में गया था, वहां मैंने देखा था, इतना जबर्दा स्टूडियो वहां था वो प्यार से उठाया था एक सलोगल देता हूं रिपब्लिक भारत परमदेश को योग करो ना, नो कोरोना योग करो ना, नो कोरोना तो आधा से एक मिनट जो ऐसे ब्रहत को होल्ड करके रख लेते हैं श्वास को भरा और रोक लिए अंदर, इसको कुम्भक कहते हैं यदि आप ऐसे आधा से एक मिनट, मैं तो ऐसे धाय मिनट तक होल्ड करता हूं आधा से एक मिनट आप होल्ड कर लेते हैं तो इसका मतलब आपको कोरोना नहीं है आप निशिंद होके रहिए बिल्कुल और यदी जवान व्यक्ति सो बार और बुजूर्ग व्यक्ति 50-60 बार ऐसे डीप ब्रीधिंग कर लेता है इसका मतलब उसको कोरोना नहीं है स्वामी जी एक और मैंने आसन शुरू किया अभी ये मेरा इन्वेंशन है आपको बताओं उसमें 10,000 कैलरी भी जाती है उसमें लंग कैपैसिती बढ़ जाती है वो उसको कहते हैं डिबेट आसन विवाद आसन आप दो घंटे मेरी तरह सुबरात आप साथ बजे शुरू कीजिए ग्यारा बजे खतम कीजिए मैं डेली करता हूँ एक घंटे हिंडी में डिबेट दो घंदे अंग्रेजी में डिबेट इतना एकसरसाइस हो जाता है इतना अनुलोम विलोन सब हो जाता है स्वामी जी हाथ पाओं के एकसरसाइस भी हो जाते है दिन बर, तो मेरा तो वो डिबेट आसन में करता हूँ, उससे मेरी लंग के पैस्ति बढ़ जाती है, स्वामी जी, बट एक बार, स्वामी जी, आप इतनी जल्दी जल्दी डिपेट करते हो कि आपकी लंग किसी तितनी जाद है, और किसी को बोलने नहीं देता हूँ, तो मैं इस वीजो के सामने आने के बाद सवाल तो बनता ही है, अगर हम करें तो करें क्या, बोलें तो बोलें क्या, अगर थोड़ा सा भी भगवान ने दी हो, तो जड़ा उप्योग करो, मुझे लगता है अगले 72-100 घंटों और शायद कई हफतों तक ये वाइरल रहेगा,